हेलो बच्चों, आज हम जानेंगे CBSE class ten Hindi Kshitij book से चैप्टर थ्री का कविता और उसके अर्थ, जिसका शीर्षक है अट नहीं रही है। जिसके लेखक हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी। बच्चों, इस पाठ की शुरुआत यहाँ से होती है। इस कविता में कवि ने बसंत ऋतु की सुंदरता का बखान किया है। बसंत ऋतु का आगमन हिंदी के फागुन महीने में होता है। ऐसे में फागुन की आभा इतनी अधिक है कि वो कहीं समा नहीं पा रही है। वसंत जब सांस लेता है तो उसकी खुशबू से हर घर भर उठता है। कभी ऐसा लगता है कि बसंत आसमान में उड़ने के लिए अपने पंख फड़फड़ाता है। कभी उस सौंदर्य से अपनी आंखें हटाना चाहता है, लेकिन उसकी आंखें हट नहीं रही हैं। पेड़ों पर नए पत्ते निकल आए हैं जो कई रंगों के हैं। कहीं कहीं पर कुछ पेड़ों के गले में लगता है कि भीनी भीनी खुशबू देने वाले फूलों की माला लटकी हुई है। हर तरफ सुंदरता बिखरी पड़ी है। वो इतनी अधिक है कि धरा पर समा नहीं रही है। कविता है, अट नहीं रही है आभा फागुन की तन, सट नहीं रही है। इस कविता का अर्थ हुआ, कवि ने बसंत ऋतु की सुंदरता का बखान किया है। बसंत ऋतु का आगमन हिंदी के फागुन महीने में होता है। ऐसे में फागुन की आभा इतनी अधिक है कि वो नहीं समा पा रही है। कविता है, कहीं सांस लेते हो घर घर भर देते हो, उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो, आंख हटाता हूँ तो हट नहीं रही है। इस कविता का अर्थ है, बसंत जब सांस लेता है तो उसकी खुशबू से हर घर भर उठता है। कभी ऐसा लगता है कि बसंत आसमान में उड़ने के लिए अपने पंख फड़फड़ाता है। कभी उस सौंदर्य से अपनी आंखें हटाना चाहता है, लेकिन उसकी आंखें हट नहीं रही हैं। कविता की अगली पंक्ति है, पत्तों से लदी डाल, कहीं हरी कहीं लाल, कहीं पड़ी है उर्मे मंद गंध पुष्पमाल, पाट पाट शोभाश्री पट नहीं रही है। इस कविता का अर्थ हुआ, पेड़ों पर नए पत्ते निकल आए हैं जो कई रंगों के हैं। कहीं कहीं पर कुछ पेड़ों के गले में लगता है कि भीनी भीनी खुशबू देने वाले फूलों की माला लटकी हुई है। हर तरफ सुंदरता बिखरी पड़ी है और वो इतनी अधिक है कि धरा पर समा नहीं रही है।